नमस्कार, Hindi Sahitya Warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, Hp lt tet का एग्ज़ाम आज हुआ था थर्टी फर्स्ट जुलाई को, और उसकी जो आंसर की है या यूँ कहें कि उसको हमने सॉल्व करने की कोशिश की है। तो जितने भी इसमें प्रश्न रहे हैं देखिए उन सबको हम इसी वीडियो के अंतर्गत डिस्कस करेंगे। तो जल्दी से हम इसका क्विक देख लेते हैं कि किस तरीके के प्रश्न इसमें पूछे गए थे और क्या-क्या उसके आंसर होने चाहिए। और यहाँ पर जो भी आंसर मैं बताऊंगा आपको दोस्तों अपने निजी प्रयासों के आधार पर ही बता रहा हूँ, या फिर इसमें कुछ अगर हमसे गलती हो जाती है तो आप जो है उसको एक बार अपनी बुक से भी टैली ज़रूर कर लें, क्योंकि ये कोई ऑफिशियल आंसर की नहीं है, है ना। जितने भी हमसे बन पड़ेगा, जो भी बेस्ट आंसर देने की हम कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं इसके पहले प्रश्न से। एंड आपको जल्दी जल्दी से देखना है, मेरे पास सी सीरीज़ का पेपर है और आपके पास जो भी है आप उसको देख लीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पर पहला प्रश्न था, देखिए अनुस्मारक का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। तो इसका सिंपल सा मतलब था कि स्मरण पत्र। और जैसा कि आप सब लोगों ने देखा ही होगा कि आज का जो एग्जाम था ज़्यादा मुश्किल नहीं था, बहुत आसान सा ही इसमें पूछा गया था चीज़ों को। इसके बाद हम सीधे पांचवें प्रश्न की ओर देखते हैं, क्योंकि नीचे से दोबारा ऊपर आना पड़ेगा तो इसलिए साथ साथ में करते जाएंगे। आधुनिक आधुनिक युग की मीरा, तो ये किसको कहा जाता था? महादेवी वर्मा को कहा जाता था। और जितने भी प्रश्न इसमें यहाँ पर पूछे गए देखिए उनमें से अधिकतर प्रश्न हमने कहीं ना कहीं डिस्कस किए थे अभी हाल ही के पीछे के चार पांच दिनों में ही। अगर आपने वो वाली वीडियोस अच्छे तरीके से देखी होती तो शायद आपका उससे ही बहुत कुछ चीज़ें हो जाना था। महादेवी वर्मा, आधुनिक युग की मीरा, इसको आपने याद रख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए दूसरे नंबर पर यहाँ पर, जिसके आने की कोई तिथि ना हो, तो ये कोई भी बड़ा मुश्किल प्रश्न नहीं था, मतलब सिंपल सी चीज़ थी कि ये अतिथि, ठीक है, आने की तिथि ना हो अतिथि। प्रकृति का सुकुमार कवि, ये हम सब लोग जानते हैं, सुमित्रानंदन पंत को कहा जाता है। हास्य का स्थायी भाव, तो मैंने पहले भी कहा था जितने भी आपके रस हैं इनसे प्रश्न आपको जरूर रहेगा, तो यहाँ पर हास हो जाएगा। एंड किस काल को हिंदी काल का स्वर्ण युग कहते हैं, तो यहाँ पर आपको सिंपली ध्यान रखना था देखिए कि जो आपका भक्ति काल है उसे हिंदी साहित्य में स्वर्ण युग कहा जाता है। ये श्याम सुंदर दास और जो जॉर्ज ग्रियर्सन थे उन्होंने कहा था। कंगाली में आटा गीला होना लोकोक्ति का अर्थ क्या है, तो इसका मतलब सिंपल सा था कि अभाव की स्थिति में भी और ज्यादा हानि हो जाना, तो विकल्प नंबर ए जो है चार का सही हो जाना था। इसके अलावा आठवां जो प्रश्न था यहाँ पर देखिए, खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य किसे माना जाता है, तो खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य प्रिय प्रवास को माना जाता है। ये उन्नीस सौ चौदह में अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध की रचना थी। चलिए अब एक एक करके ही देखते हैं, शायद किस लोग कुछ लोगों को दिक्कत आ रही होगी इस तरीके से। चंद्रगुप्त अजातशत्रु प्रसाद की किस विधा की रचना है, तो ये नाटक विधा की रचना है, देखना इसको आप देखते रहिए। फिर इसके बाद आगे देखेंगे हम, कामायनी किसका महाकाव्य है, तो कामायनी जयशंकर प्रसाद का महाकाव्य है। ईदगाह किसकी कहानी है, ईदगाह जो रही मुंशी प्रेमचंद की प्रसिद्ध कहानी। कवितावली किसकी रचना है, तो यहाँ पर क्वेश्चन संख्या जो बारह है देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, कवितावली थी तुलसीदास की प्रसिद्ध रचना। केशव कहीं न जाए का कहिए देखत रचना विचित्र अति, ये किसकी पंक्ति है, तो ये भी आपकी तुलसीदास की ही पंक्ति है जो कवितावली से ली गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर आता है देखिए अगला जो चौदहवां प्रश्न है, अश्व तुरंग हय सैंधव किसके पर्यायवाची हैं, तो ये घोड़े के हैं, घोड़ा इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रहवां, प्रारूपण किस पुरुष में लिखा जाता है, तो इसका जो सही आंसर होगा ये होगा अन्य पुरुष में, इसको आप ठीक कर लीजिए। अ से लेकर के आ तक कितने स्वर हैं, तो ये आपको सिंपली याद रखने, स्वरों की संख्या ग्यारह ही है, सर्वमान्य मत यही है। इसके अलावा आ तक पूछा गया है, अंग और आ इसमें क्या आ जाएंगे, ये अयोगवाह हो जाते हैं, तो टोटल संख्या इसमें ग्यारह ही बचती है। हालांकि कुछ जगह आपको दस भी दिखेगा, जो लोग दस मानेंगे वहां पर आपका जो ये री को नहीं रखेंगे वो इसको निकाल देंगे, क्योंकि सर्वमान्य मत के अनुसार हमने चलना है, तो यहाँ पर ग्यारह ही आंसर होगा। हालांकि थोड़ा सा इसमें पेचीदगी भरा ये सवाल पूछा गया है। सुदामा पांडे धूमिल की पहली काव्य रचना कौन सी थी? तो ये था आपका संसद से सड़क तक, ये उन्नीस सौ बहत्तर में था। इस चीज़ को आपने याद रख लेना है। इसके अलावा दूसरे नंबर पर था उसका कल सुनना मुझे, और तीसरे नंबर पर सुदामा पांडे का प्रजातंत्र। इस तरीके से ये सही हो जाना था। अठारहवां प्रश्न है यहाँ पर, कबीर का शाब्दिक अर्थ क्या है? तो इसका मतलब होता है महान। ये वाला प्रश्न भी रिपीट हुआ है, पहले इसको पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए कबीर का पंथ का जो प्रमुख ग्रंथ कौन सा है? तो ये हम सब लोग जानते हैं, ये रहा बीजक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा बीसवां, विनय कविता के रचयिता। तो दोस्तों इसके रचयिता का मुझे अभी आंसर नहीं पता है, तो अगर आपको मालूम है तो आप जो है कमेंट सेक्शन में जाकर उसको बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, रामचरितमानस में कितने कांड हैं? तो यहाँ पर ये प्रश्न भी हमने डिस्कस किया था, सात कांड इसमें रहे हैं, है ना। हिंदी के प्रथम राष्ट्रकवि कौन है? तो पहले जो राष्ट्रकवि मैथिली शरण गुप्त को माना जाता है। इसके बाद स्वर ध्वनियों के प्रकार कितने आते हैं? ये सभी प्रकार की हैं, ह्रस्व भी, दीर्घ भी और प्लुत स्वर, ठीक है। ये चीजें आपको यहाँ पर याद रख लेनी है। इसके अलावा यहाँ पर अगला प्रश्न है, देखिए चौबीसवां प्रश्न, प्रेमचंद के उपन्यासों को किस श्रेणी में रखा जाता है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न था ये वाला। आदर्शोन्मुख यथार्थवादी इन्हें कहा जाता है। पहले ये आदर्शवादी रहे, बाद में यथार्थवाद। फिर आता है सिद्धों की कुल संख्या कितनी बताई गई है? तो पच्चीसवां प्रश्न, चौरासी इनकी संख्या थी। उसके अलावा मोर पखा सिर ऊपरी राखी हूँ, गुंज की माल गरे पहिरूंगी, तो ये वाली पंक्ति मैंने आपको लाइव क्लासेस के दौरान भी बताई थी। तो ये जो पंक्तियां देखिए ये रहेंगी रसखान की पंक्तियां, ये चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रख लेनी है। नेक्स्ट आता है रामचरितमानस में किस जो आपका आ, पूछा गया है कि रामचरितमानस में किस रस की प्रधानता है, तो यहाँ पर शांत रस रहेगा इसमें, देखना सिंपल सी चीज है। कवि प्रिया किसकी रचना है? तो कवि प्रिया जो है केशवदास की रचना है, अट्ठाईस का हो जाएगा विकल्प नंबर ए। उनतीसवां प्रश्न है यहाँ पर, कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज कब स्थापित हुआ था? तो ये दस जुलाई अठारह सौ को हुआ था। यहाँ पर ये चीज आपने ध्यान रखनी थी। तीसवां जो प्रश्न है, यहाँ पर कुछ छूट तो नहीं गया है, नहीं। तीसवां प्रश्न है छायावाद के कालखंड का अंतिम वर्ष, तो उन्नीस सौ अठारह से लेकर के उन्नीस सौ छत्तीस इसका सही हो जाना था। नेक्स्ट प्रश्न आता है शिवशंभू का चिट्ठा किसकी रचना है? तो ये भी हमने पिछले कल डिस्कस किया था, तो ये था बाल मुकुंद गुप्त। हिंदी को राजभाषा का दर्जा कब मिला? चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास। इस वाले प्रश्न को भी आप याद रख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न आता है यहाँ पर देखिए, रानी केतकी का केतकी की कहानी के लेखक कौन रहे? तो ये इंशाअल्लाह खां रहे रानी केतकी की कहानी के रचनाकार। प्रेमचंद की अंतिम कहानी कौन सी मानी जाती है? तो यहाँ पर आपको याद रखना है कफन, जो उन्नीस सौ छत्तीस में इनकी प्रसिद्ध कहानी रही, ये इनकी आखिरी कहानी मानी जाती है। मानुष हो तो वही रसखानी बसों ब्रज गोकुल गांव के गवारन। थर्टी फिफ्थ जो क्वेश्चन है देखिए, इसका आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर बी, रसखान की ये पंक्ति है, प्रारंभिक पंक्ति। पांड्यन पांडे वाली पंक्ति, ये बुक जो है मैंने पहले ही कहा था कि वहीं से ही आपको देखना है, सारी पंक्तियां वगैरह जो है लगभग लगभग उसी बुक से ही पूछी गई हैं। तितली उपन्यास के लेखक कौन है? तो तितली जो है देखिए ये जयशंकर प्रसाद का है। एंड इसके अलावा हम देखेंगे प्रश्न संख्या सैंतीस, कबीर का संबंध हिंदी साहित्य के किस काल से है? तो कबीर हम सब लोग जानते हैं कि भक्ति काल से संबंधित ये रहे हैं। अठतीसवां प्रश्न है देखिए, रामचरितमानस में मुख्य रूप से कौन सा छंद प्रयुक्त हुआ? तो चौपाई छंद, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है। एंड सुरसागर में कुल कितने स्कंद हैं? तो ये बारह इसमें स्कंद रहेंगे, इस चीज को भी आप याद रख लीजिए। थर्टी नाइन का विकल्प नंबर बी। उर्दू शब्द किस भाषा का है? तो यहाँ पर आपको याद रखना है ये तुर्की का जो शब्द रहेगा जो आपका उर्दू है। उर्दू से भी हमने डिस्कस किया था। हिंदी के किस रूप को भारतीय संविधान द्वारा राजभाषा बनाने की मान्यता मिली थी? तो ये थी खड़ी बोली हिंदी। एंड आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी साहित्य के आरंभिक काल को क्या नाम दिया है? तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो महावीर प्रसाद द्विवेदी रहे उन्होंने दिया था इसको बीज वपन काल, जबकि यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी होता तब आदि काल आ जाना था। देखना, महावीर प्रसाद द्विवेदी ने क्या बोला था, इसको बीज वपन काल नाम इसको दिया है। भाषा की रात कविता किस कवि द्वारा लिखित है? तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रखना है कि भाषा की जो रात है ये सुदामा पांडे धूमिल की कविता है। लेखकों ने हरिश्चंद्र को किस उपाधि से हरिश्चंद्र को किस उपाधि से सम्मानित किया है? तो ये भारतेंदु, जो भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है, इसको याद रख लेना है। एंड रस कलश किस भाषा में लिखी गई कविता है? तो यहाँ पर आपको याद रखना है ये जो रचना रहेगी ये ब्रज भाषा में लिखी गई है, ठीक है। सुमित्रा नंदन पंत के बचपन का नाम क्या था? ये वाला प्रश्न बहुत ही ईजी था, सारे ही प्रश्न लगभग लगभग ईजी थे। I think मुझे लगता है कि lt tet इस बार मैक्सिमम लोगों का हो जाना चाहिए। तो गोसाई दत्त था इसका जो वास्तविक नाम है, देखना। निम्नलिखित में से कौन सी रचना महादेवी वर्मा की नहीं है? तो यहाँ पर अलका, तो अलका ये किसका जो आपका निराला की रचना रहेगी। नेक्स्ट प्रश्न आता है, अकेला चना भाड़ नहीं फोड़ सकता, इसका अर्थ क्या है? तो यहाँ पर आपको सिंपल याद रखना है कि हम सब अगर इकट्ठे हुए बिना नहीं जीत सकते, सिंपल सी बात यही थी। इसके अलावा यहाँ पर जो पचास जो उनचासवां क्वेश्चन है, देखिए निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा है? तो यहाँ पर अक्षी, विकल्प नंबर ए जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसको आपने ठीक कर लेना है। उत्पत्ति के आधार पर शब्द के कितने भेद होते हैं? तो ये आपको चार भेद याद रखने हैं, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशज। कोयले की दलाली में मुंह काला, ठीक है, ये ध्यान रखना है आपको, इक्यावन का विकल्प नंबर डी। धोखा नामक निबंध के लेखक कौन है? तो ये सबसे देखिए पहले नंबर पर यहाँ पर प्रताप नारायण मिश्र हैं, इनका ये आपका निबंध हो जाएगा। अगला प्रश्न हम देखते हैं, रक्तचंदन एकांकी, ये भी हमने डिस्कस अभी एक दिन पहले ही किया था देखना, तो ये विष्णु प्रभाकर की एकांकी है। राष्ट्रभाषा के बिना राष्ट्र गूंगा है, तो ये महात्मा गांधी का कथन है, इसको आप याद रख लीजिए। माला फेरत युग मोया फिरा न मन का फेर, मन कर का मन का डारी मन मन का फेर, मन की शुद्धता की बात इसमें की गई है। आसान सा प्रश्न था ये भी, इसमें सिंपल सी चीजें बताई गई हैं। दोहा छंद के पहले और तीसरे में तेरह और ग्यारह, दोहा जहां भी आएगा तेरह और ग्यारह, पहले में तेरह और तीसरे में दूसरे में ग्यारह। यहाँ पर है अनुप्रास अलंकार, आई थिंक एक मिनट, यहाँ पर पहले और तीसरे में पूछा गया था, देखना, अच्छा सॉरी, दोहा छंद के पहले और तीसरे, तो पहले और तीसरे में तेरह तेरह, ये ध्यान रखना है, तेरह तेरह, तेरह और ग्यारह नहीं हो जाएगा, पहले में तेरह दूसरे में आपकी ग्यारह, फिर इस तरीके से याद रखना था ये। I think थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन क्रिएट करने की बात की गई है, देखना एक बार आप इसको फिर से आराम से देख लीजिए, चाहे कि ये कह रहा है कि जो आपका दोहा जो रहता है, ठीक है, छंदों की बात कर रहे हैं, देखना छंद से अक्सर प्रश्न पूछा जाता है और ये हम जल्दबाजी में इसको ऊपर नीचे कर बैठते हैं, तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा इसको दिमाग लगा के देखना था कि दोहे में ये क्या कह रहा है कि जो आपका रहता है।
ये कैसा है आपका? अर्ध सममात्रिक छंद है। पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती है। तो इसको आपने ढंग से करना था, तेरह और तेरह ही, क्योंकि पहला और तीसरा पूछा है, देखना एक और दो नहीं पूछा है, ठीक है। ये चीज़ याद रख लेनी है आपको। को, तो पहले और तीसरे चरण में तेरह तेरह, I think ठीक हो गया। मैंने भी जल्दबाजी में इसको तेरह और ग्यारह ही कर लिया था, तो इसको आपने ठीक रखना है। अनुप्रास अलंकार के कितने भेद होंगे? तो यहाँ पर हम सब लोग जानते हैं अनुप्रास के तो पांच ही भेद हैं। एंड मुंशी प्रेमचंद का असली नाम क्या था? मुंशी प्रेमचंद का असली नाम था धनपत राय, ये भी आपको याद रखना है। चौपाई किस आ, कैसा छंद है? तो चौपाई जो आपका छंद रहेगा, देखिए ये रहेगा सममात्रिक छंद, क्योंकि इसमें सोलह सोलह मात्राएं होती हैं, ठीक है, ये याद रखिए। वियोग श्रृंगार की कितनी दशाएं हैं? तो ये दस दशाएं थी, ये भी हमने लाइव क्लास में पढ़ा हुआ है जब हम इसके बारे में पढ़ा है, मतलब हमने देखा। वियोग की अगर आपको अवस्थाएं पूछेंगे तो आपको सिंपली याद रखना है कि वियोग श्रृंगार के कितने भेद हैं, तो इसके चार आ जाते हैं। लेकिन अगर आपसे इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि इसकी वियोग के अंतर्गत कितनी दशाएं हैं, ठीक है, तो सिंपली यहाँ पर आपको याद रखना कि इसकी दस दशाएं। सुरसरावली में कुल कितने छंद हैं? तो ये थे ग्यारह सौ सात, विकल्प नंबर सी इसका सही हो जाना चाहिए। प्रश्न संख्या 62 है, देखिए मैं एक छिपा हुआ रत्न था। तो दोस्तों इसका आंसर मुझे अभी तक मालूम नहीं है, अगर आपको पता लग गया है तो आप इसे मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बताएं ताकि सब लोगों तक सही तरीके से आंसर पता हो जाए सबको। नेक्स्ट है हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास। ये प्रश्न मैंने पहले भी कहा था, बार बार पूछे जाने वाला प्रश्न है ये, तो ये डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने लिखा है आलोचनात्मक इतिहास। निर्गुण काव्यधारा को किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर निर्गुण जो रही आपकी ये निर्गुण ज्ञानाश्रय शाखा, ठीक है, ज्ञानाश्रय निर्गुण, ठीक है, इसको आपने याद रख लेना है। हालांकि प्रेमाश्रय भी रही, लेकिन यहाँ पर प्रेम मार्गी लिखा गया है, तो ज्ञानाश्रय के अंतर्गत आपको यहाँ पर निर्गुण काव्यधारा को रखेंगे हम, ठीक है। यहाँ पर ये प्रश्न ऐसे भी हो सकता था कि निर्गुण काव्यधारा को किस नाम से जाना जाता है, जैसे संत काव्यधारा और सूफी काव्यधारा, तो इसके दो भेद हो जाएंगे, लेकिन निर्गुण को राममार्गी I think ज्ञानाश्रय होना चाहिए, जो सही मुझे लग रहा है। बाकी आप लोग इसका आंसर एक बार फिर से बताइए, थोड़ा सा कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है ये वाला प्रश्न। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सिद्ध सामंत पद्धति में हठ योग के ह का क्या अर्थ है? तो ह का अर्थ होता है आपका सूर्य और ठ का अर्थ था इसमें देखना चंद्र, तो यहाँ पर पैंसठ का जो आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए इसका सही आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट आता है यहाँ पर आपके पास अमीर खुसरो का वास्तविक नाम क्या था? तो अमीर खुसरो का जो वास्तविक नाम था ये था अबुल हसन, 66 का विकल्प नंबर ए। कबीरदास को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा था? तो ये हजारी प्रसाद द्विवेदी ने इसे वाणी का डिक्टेटर कहा था। ये वाला प्रश्न भी जरूर पूछा जाता है। प्रेम वाटिका किसकी रचना है? तो रसखान की रचना रही। एंड यहाँ पर देखिए बहुत सारे प्रश्नों का आंसर जो है विकल्प नंबर ए में ही दिया गया हुआ है, है ना। सिक्सटी नाइन्थ क्वेश्चन अगर हम देखें, राजा राम मोहन राय ने बंगदूत नामक पत्रिका नामक पत्र का प्रकाशन कब करवाया था? तो यहाँ पर आपको याद रखना कि अठारह सौ उनतीस में ही इसका भी प्रकाशन वर्ष रहा है। अंग्रेजों ने सितारे हिंद की उपाधि किसे प्रदान की थी? तो ये राजा शिव प्रसाद सिंह को सितारे हिंद की उपाधि प्रदान की है। सत्तरवां जो प्रश्न है देखिए इसका विकल्प नंबर बी हो जाएगा। इसके अलावा प्रश्न संख्या इकहत्तर की अगर हम बात करें, इंग्लैंड का पेट कभी यूं ही खाली था, उसने एक हाथ से अपना पेट भरा और दूसरे हाथ से उन्नति के कांटों को साफ किया, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा भारतेंदु हरिश्चंद्र। संकलन त्रयी में किन तीन चीजों को एक साथ रखा जाता है? तो यह स्थान, काल और कार्य। बात करें अगर हम देखिए प्रश्न संख्या 73 की, तो अंधों का रंगमंच, ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा गया है, एक बार फिर से यहाँ पर पूछा गया, तो रेडियो नाटक को कहा जाता है। अवधि बघेली और छत्तीसगढ़ी बोलियां हैं किस, ये भी हमने डिस्कस अभी दो दिन पहले ही किया है, अगर लाइव आपने देखा होगा उन वीडियोस को तो आप इसका आंसर सही तरीके से कर पाएंगे। पूर्वी हिंदी के अंतर्गत आती है, आप देखिए अवधि बघेली छत्तीसगढ़ी। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर प्रश्न संख्या 75, ये है देखिए गंधत प्याज विगारत नाज, ये आपकी जो आपका ये सुंदरदास की पंक्तियां, ये भी आपको पांडे पांडे वाली पंक्ति जो बुक है देखिए वहां से ही रखी गई है, तो मैंने पहले भी कहा था कि उसी बुक से ही आपको पंक्तियां देख लेनी है। नेक्स्ट आता है यहाँ पर निम्नलिखित कवियों में महाप्राण किसे कहा जाता है? तो महाप्राण कहा जाता है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला को, ठीक है, याद रखना है इसको भी आपको। इनमें से शुद्ध वर्तनी, तो ये भी बताई हुई थी आपको देखना, उज्जवल दोनों ही जो क्या हो जाएंगे आधे हो जाएंगे इसमें। यदि नीचे का ओठ पूरी तरह से काट दिया जाए तो किस वर्ण में कठिनाई होगी? तो हम देखेंगे कि ओष्ठ्य ध्वनि कौन सी है इनमें से, तो ब जो है देखिए ये ओष्ठ्य ध्वनि है, तो यहाँ पर सिंपल हो जाएगा कि ब का उच्चारण स्थान उच्चारण जो है हम फिर नहीं कर पाएंगे अगर क्या हो जाए नीचे वाले ओठ को हमारा काट दिया जाए। नेक्स्ट आता है यहाँ पर निम्नलिखित अनुलोम विलोम युग्मों से सही आपको देखना था कि कौन सा नहीं है, तो सुख और कष्ट, यहाँ पर सुख का क्या हो जाना था, दुख हो जाना था। चरते हुए, तो यहाँ पर दोस्तों इसका आंसर होना था मृगयूथ, क्योंकि ये वाला प्रश्न पहले भी पूछा गया देखना, और यहाँ पर मृगयूथ इसका सही आंसर हो जाएगा। इक्यासवां जो प्रश्न है देखिए बहुत सारे प्रश्न तो मुझे ऐसा लगता है कि इसमें रिपीट इतने सारे प्रश्न हुए हैं कि आप मतलब प्रीवियस ईयर पेपर देखे होते तो डेफिनेटली आपकी बहुत सारी चीजें वहीं से ही निकल जानी थी। रंगमंच में पर्दे के पीछे के स्थान को नेपथ्य, ठीक है। संत काव्यधारा में सबसे सबसे शिक्षित कवि, तो ये थे आपके सुंदरदास, देखना इसको आपने याद रख लेना है। विकल्प नंबर बी यहाँ पर ठीक हो जाएगा 82 का। बात करें अगर एटी थर्ड क्वेश्चन की, तो यहाँ पर है मधुमालती के लेखक कौन है, तो ये मंझन रहे हैं मधुमालती के लेखक, तो इसको भी हमने डिस्कस किया हुआ है। पद्मावत में कुल कितने खंड थे, तो इनमें से कोई नहीं, इसमें रहे सत्तावन खंड, ये वाला प्रश्न भी इंपॉर्टेंट था। सुमित्रा नंदन जो रहे हैं, है ना, कि वह रचना कौन सी है जिसे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला है, तो सबसे पहले इनको आपको याद रखना है कि चिदम्बरा पर ज्ञानपीठ पुरस्कार इन्हें मिला था। आ, आसान सा प्रश्न था ये भी देखना, यहाँ से भी आपको प्रश्न जो है जरूर पूछा जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए था, विकल्प नंबर जो आपका बी इसका सही आंसर हो जाना चाहिए था, जो आपके सुमित्रानंदन पंत है। दोस्तों अगर आपको लगता है कि इन प्रश्नों में मुझसे कुछ गलती हो रही हो तो आप एक बार जो है इसे आप जो है कमेंट सेक्शन में जाके ठीक भी करवा सकते हैं, जो भी चीज़ें यहाँ पर रहेंगी। एंड नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ तो सिर्फ गूंगे और बहरे लोग बसते हैं, खुदा जाने यहाँ पर किस तरह जलसा हुआ होगा। चर्चित काव्यांश किस कवि द्वारा रचित है, तो ये दुष्यंत कुमार की पंक्तियां हैं, देखना ये चीज़ आपको यहाँ ध्यान रख लेनी है।
नेक्स्ट आता है झूठा सच उपन्यास के लेखक कौन है? तो झूठा सच ये यशपाल की कृति है जो देश विभाजन पर आधारित है। इस प्रश्न को भी बार बार पूछा जाता है। बात करें अगर एटी एट क्वेश्चन की, शब्द शक्तियां कितने प्रकार की होती हैं? अभिधा, लक्षण और व्यंजना, तीन प्रकार की, ये भी हमने पहले ही डिस्कस किया हुआ था। देखिए रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए उबरे मोती मानुष चून, श्लेष अलंकार, बिना देखे ही इसको आपने सही कर लेना था। मातृभाषा का अनादर माँ का अनादर है, तो ये किसने कहा था? ये कहा था महात्मा गांधी जी ने, ये भी आपको याद रख लेना है देखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, किस कवि को लोकनायक कहा जाता है? तुलसीदास को लोकनायक कहा जाता है, और ये भी आपको ध्यान रखना था। आसान सा प्रश्न है ये वाला, और ये भी गलत नहीं होना चाहिए था। सुप्रसिद्ध कविता झांसी की रानी सुभद्रा कुमारी चौहान के किस कविता संग्रह में है? तो ये इनका मुकुल जो कविता संग्रह है देखना, इसमें ये संकलित थी। साथी हाथ बढ़ाना एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना गीत किसने लिखा था? तो ये साहिर लुधियानवी, विकल्प नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा। वैष्णव जन तो तेने कहिए प्रसिद्ध भक्ति गीत, ये जो नरसी मेहता थे इन्होंने इसको रचित रचा था, ठीक है, नरसी मेहता। लेकिन महात्मा गांधी का भी इससे संबंध रहा है देखना, महात्मा गांधी इसको फिर गाया करते थे, नरसी मेहता इसका सही आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, प्रसिद्ध हिंदी फिल्म देवदास किसके उपन्यास पर आधारित है? ये शरद चंद्र चट्टोपाध्याय का उपन्यास है, उस पर आधारित ये देवदास नामक कृति रही है। नाइन्टी सिक्स क्वेश्चन है, प्रेमचंद के किस कहानी संग्रह की पंक्ति पंक्तियां अंग्रेजी सरकार द्वारा जब्त करके जला दी गई थी? तो ये थी आपका सोजे वतन, ये इंपॉर्टेंट है इनकी रचना देखना, इसको आपको जरूर याद रखना है। प्रश्न संख्या नाइन्टी सेवन है, नाट्यशास्त्र में धीर ललित, धीरोदात्त, धीर प्रशांत आदि किसके प्रकार हैं? तो ये रहते हैं हमारे नायक के प्रकार, विकल्प नंबर सी इसका सही होना चाहिए। अंडे के छिलके एकांकी किसने लिखी है? तो ये मोहन राकेश की है, ये भी हमने डिस्कस की हुई थी देखना, इसको भी आप एक बार जरूर देखिए कि आपका ठीक है या गलत है। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन यहाँ पर करना था, तो यहाँ पर विकल्प नंबर डी क्या है, सही हो जाना था, ये भी हमने अभी दो दिन पहले ही इसको डिस्कस किया था। देखिए कवित्री, सन्यासी, उज्जवल, ये सारे ही शब्द हमने डिस्कस किए हुए थे, तो यहाँ पर आपको बहुत ही आसान सा था ये, अगर आपने किया होता। संतन को कहा सीकरी सो काम, ये वाला प्रश्न भी तो बताया था। आवत जावत पनैया टूटी बिसरी गयो हरिनाम, कुंभनदास, अकबर ने जब इसको बुलाया था। अशब्द अधरों का सुनाभाष में कवि हूं पाया है प्रकाश, ये वाली पंक्तियां जो हैं ये किसकी हैं? तो ये हैं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, विकल्प नंबर एक ए इसका सही हो जाना चाहिए। देखिए वन जीरो वन का, ठीक है, इसको देख लीजिए आप। भीष्म साहनी के नाटक रंग दे बसंती चोला का विषय क्या है? तो ये रहेगा आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड पर आधारित, ठीक है, इसको ध्यान रख लेना है आपको। जहाज का पंछी उपन्यास के लेखक कौन है? तो जहाज का पंछी ये है इलाचंद्र जोशी का प्रसिद्ध उपन्यास, ये उपन्यास। नेक्स्ट आता है मुझे चांद चाहिए किस विधा की रचना है? तो ये उपन्यास है सुरेंद्र वर्मा का, एक सौ चार का विकल्प नंबर डी। यरलव व्यंजनों को क्या कहा जाता है? तो ये है अंतस्थ व्यंजन, इनको आप ध्यान रखिए, ये वाले भी बहुत बार पूछे जाते हैं। अमृतलाल नागर की कृति खंजन नयन, देखिए जैसे ही नयनों की बात आ जाती है तो यहाँ पर सूरदास से हम इसका आंसर ठीक कर लेंगे। दुखी जीवन की कथा रही क्या कहूँ जो आज नहीं कही, ये किसकी है? ये है आपका जो ये सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की स्रोत स्मृति की पंक्तियां, very very important. Next question है यहाँ पर देखिए, निम्न में से शुद्ध रूप कौन सा है? तो यहाँ पर 108 का विकल्प नंबर बी हो जाएगा, तो ये था तिरसठ, ठीक है। शुद्ध रूप फिर से पूछा गया है यहाँ पर आशीर्वाद, तो यह हो जाएगा विकल्प नंबर बी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर, महाप्राण से संबंधित कौन है? तो महाप्राण आपका फ आ जाएगा, एक तीन पांच से आपको याद रखना कि अल्प और जो दूसरा चौथा वो महाप्राण। आतिशबाजी, आवारा, चश्मा, जादू, तमाशा इत्यादि शब्द, तो ये रहेंगे हमारे फारसी के शब्द। हो सकता है इसमें कुछ गड़बड़ हो जाए तो बताते रहना मुझे जो भी आपको ऊपर नीचे लगे। साठ वर्ष पूरा करने के उपलक्ष्य में हीरक जयंती। एंड नेक्स्ट एक सौ तेरहवां प्रश्न हम देखते हैं, निम्न में से संकर शब्द कौन सा है? तो यहाँ पर सील बंद जो है वो आपका संकर शब्द हो जाएगा। नेक्स्ट आता है सुप्रसिद्ध गीत सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा के लेखक कौन है? तो ये रहेंगे मोहम्मद इकबाल, इसको भी आप याद रखिए। एक सड़क सत्तावन गलियां के लेखक कौन है? तो ये हैं आपके कमलेश्वर, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी रचना थी। मुख्य रूप से संधियां कितने प्रकार की होती हैं? तो तीन प्रकार की, स्वर, व्यंजन और विसर्ग संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पर, अगला प्रश्न देखिए, स्वागत शब्द में उपसर्ग क्या है? तो यहाँ पर स्व जो उपसर्ग हो जाएगा, ये आपको ठीक करना था। उगले तो अंधा खाए तो कोढ़ी कहावत, इसका मतलब है दुविधा में पड़ जाना, ठीक है, इसको ठीक कर लीजिए, विकल्प नंबर बी हो जाएगा 118 का। 119 है देखिए मेमोरेंडम, तो मेमोरेंडम का जो हिंदी रूपांतरण होता है वो होता है ज्ञापन, विकल्प नंबर बी 119 का। 120वां प्रश्न है, सूरदास के गुरु कौन थे? तो सूरदास के गुरु थे वल्लभाचार्य। इसके बारे में हमने एक दिन पहले ही डिस्कस किया हुआ था, तो आपने अगर मुझे लगता है वो प्रश्न सीरीज भी देखी होती तो बहुत सारे प्रश्न आपके वहीं से ही निकल जाने थे। तो यहाँ पर हमारा जो हिंदी वाला सेक्शन है वो हो जाता है समाप्त। अब देखेंगे जीके वाला पोर्शन जो सेक्शन टू है, तो यहाँ पर सबसे पहले पूछा गया है देखिए भारत के संविधान में कुल कितनी सूचियां हैं? तो तीन सूचियां इसमें रहेंगी। एक किलोबाइट में कितने बाइट होते हैं? एक सौ बाईसवां जो प्रश्न है ये रहेगा विकल्प नंबर बी एक हज़ार चौबीस, ठीक है, इसको आपने ठीक कर लेना है। शिमला सम्मेलन कब हुआ? वन ट्वेंटी थर्ड, इसका आंसर देखिए विकल्प नंबर बी हो जाएगा उन्नीस सौ पैंतालीस ईस्वी में। बात करें अगर एक सौ चौबीसवें क्वेश्चन की तो इसका आंसर है देखिए भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद कहां पर है? तो ये नई दिल्ली में हो जाएगा, विकल्प नंबर बी इसका सही हो जाएगा। बात करें अगर एक सौ अच्छा एक सौ पच्चीसवां, सुप्रीम कोर्ट में पहली महिला जज कौन थी? तो इसका विकल्प नंबर सी हो जाएगा फातिमा बीबी। सन उन्नीस सौ नौ में निम्न में से किसने नगरकोट कांगड़ा को लूटा था? एक सौ छब्बीसवां प्रश्न देखिए, इसका विकल्प number B Mahmud Ghaznavi. Himalayan hill states regional council के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो ये थे स्वामी पूर्णानंद, इसको आपने ठीक कर लेना। एक सौ सत्ताईसवां विकल्प नंबर ए। उन्नीस सौ चौवन में कौन सा जिला हिमाचल का पांचवां जिला बना? एक सौ अट्ठाईसवां जो प्रश्न है देखिए इसका रहेगा आपका विकल्प नंबर सी बिलासपुर। अगला प्रश्न हम देखते हैं एक सौ उनतीसवां, भाई दो न पाई। एक सौ उनतीसवां जो है देखिए विकल्प नंबर ये कह रहा है कि प्रश्न नंबर सॉरी भाई दो ना पाई किस आंदोलन का विस्तार था? तो ये रहेगा आपका विकल्प नंबर डी, सविनय अवज्ञा आंदोलन का। कुल्लू जिले का स्थान निर्मंड किससे संबंधित है? तो यहाँ पर आपको याद रखना है ये परशुराम से संबंधित रहेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सतलुज नदी का उद्गम स्थल कौन सा माना जाता है? तो ये विकल्प number A Mansarovar. Looking back किसकी आत्मकथा है? तो यहाँ पर इसका इनमें से कोई नहीं, विकल्प नंबर डी इसमें हो जाएगा। शोभा सिंह आर्ट गैलरी कहाँ स्थित है? तो यहाँ पर 133वें का आंसर हो जाएगा विकल्प नंबर ए। इसको आपने ठीक कर लेना है, अंद्रेटा कांगड़ा ठीक कर लेना है, क्या मतलब ठीक किया होगा आप सब लोगों ने इसको। And state council of education research and training Himachal Pradesh में कहाँ पर है? तो यहाँ पर आपको सिंपल याद रखना है कि एक सौ का हो जाएगा विकल्प नंबर डी जो आपका सोलन है। निम्नलिखित में से मंडी जिले का प्रसिद्ध नृत्य कौन सा है? तो ये हो जाएगा लुड्डी, 135 का ए। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो यहाँ पर एक सौ जो छत्तीसवां क्वेश्चन है देखिए इसका विकल्प नंबर सी लॉर्ड केनिंग हो जाएगा। केंद्र सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि ये रहेगा महान्यायवादी, विकल्प नंबर सी। इसके अलावा यहाँ पर एक सौ अठतीसवां अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो बांग्लादेश में प्रवेश करने के बाद गंगा नदी को निम्न में से किस नाम से जाना जाता है? तो ये हो जाएगा विकल्प नंबर बी पद्मा। एक सौ उनतालीसवां है संविधान सभा के द्वारा अंतिम रूप से संविधान को कब पारित किया गया? तो ये होगा आपका एक सौ उनतालीसवें का देखिए विकल्प नंबर डी छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास। सरकार द्वारा पुरानी हिंदी को समाप्त कर, पुरानी मुद्रा को सॉरी पुरानी मुद्रा को समाप्त कर नई मुद्रा का चलाना क्या कहलाता है? तो ये हो जाएगा आपका डिमोनेटाइजेशन, विकल्प नंबर ए। एंड 1977 के हिमाचल प्रदेश विधानसभा चुनाव में किस पार्टी को बहुमत प्राप्त हुआ? एक सौ इक्यालीसवां जो प्रश्न है इसका विकल्प नंबर बी जनता पार्टी। एक सौ बयालीसवां प्रश्न है देखिए poverty and the un British rule in India, ये बुक्स वगैरह से रिलेटेड हमेशा यहाँ पर टेट वगैरह की परीक्षा में पूछा ही जाता है देखना, तो इसका हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। अवलोकितेश्वर मंदिर कहाँ पर है? तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रखना है ये लाहौल स्पीति में। दिल्ली में गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? एक सौ चौवालीसवां जो प्रश्न रहेगा इसका हो जाएगा इल्तुतमिश, विकल्प नंबर बी। अकबरनामा किस की रचना किसने की? एक सौ पैंतालीसवां जो प्रश्न है ये है अबुल फजल, आईन अकबरी और अकबरनामा, ठीक है। इसके अलावा एक सौ छियालीसवां है गुटनिरपेक्ष देशों का प्रथम शिखर सम्मेलन कब हुआ था? एक सौ छियालीसवें का हो जाएगा विकल्प नंबर ए उन्नीस सौ इकसठ। अगर हम बात करें एक सौ सैंतालीसवें प्रश्न की तो नाको झील किस जिले में स्थित है? एक सौ सैंतालीसवें का आंसर हो जाएगा यहाँ पर विकल्प नंबर ए किन्नौर। एंड यूनिसेफ की स्थापना, इसका आंसर हो जाएगा देखिए आपका विकल्प नंबर ए उन्नीस सौ छियालीस में, एक सौ अड़तालीसवें का। एक सौ उनचासवें का डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय जिनेवा में है और भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी, तो ये भी इसका ए हो जाएगा। तो ये थे 150 क्वेश्चंस एंड आई होप कि आपको क्वेश्चन पेपर देख के बहुत ज़्यादा मज़ा आया होगा आज, क्योंकि बहुत ज़्यादा मुश्किल प्रश्न यहाँ पर नहीं पूछे गए थे। एटलीस्ट 83 और 90 जनरल वाले जो 90 और जो दूसरे जो हैं जो आपका कैटेगरी वाइज इसमें रहता है, तो 83 मुझे लगता है कि इसमें हो जाना चाहिए। And hope for the best सबके लिए। एंड अगर मुझसे कोई गलती हो गई होगी यहाँ पर बताने में तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि इस प्रश्न का उत्तर हमने गलत बताया या उसका कुछ और रहेगा। तो अपनी ओर से हमने बेहतर प्रयास किया है, लेकिन अगर फिर भी इसके बावजूद कुछ गलतियां रह जाती हैं तो उसके लिए हम स्वयं जिम्मेदार हैं एंड कोशिश करेंगे कि आगे आपको इस तरीके की गलतियां ना दिखें। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको प्रयास अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए बेहतर कंटेंट देने के लिए हमेशा प्रतिबद्ध हैं। Thank you so much अंत तक बने रहने के लिए।